अब आजकल लोग फैशन के चलते अपनी खिड़कियों का साइज बड़ा रखना पसंद करते हैं। सबसे पहली चीज, ये दिखने में अच्छा दिखता है। दूसरी चीज, खिड़कियों का साइज बड़ा रखने की वजह से अच्छा वेंटिलेशन और सनलाइट आपके घर के अंदर आ पाती है। पर जहां तक बात आती है आपके घरों की खिड़कियों की, तो वहां पर सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज अगर कोई होती है तो वो होती है window grill. ये लोहे की जाली आपकी खिड़कियों के लिए बहुत ही जरूरी होती है। तो आज हम इसी window grill के बारे में जानकारी लेंगे कि window grill बनवाते समय आपको कौन कौन सी चीजों की तरफ ध्यान देना चाहिए, और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कि जब भी आप window grill बनवाते हैं तो आखिर window grill बनवाने के लिए आपको कितना खर्च आ सकता है। तो ऐसी इंपॉर्टेंट चीजों को जानने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले ये सवाल आ जाता है कि जब भी हम एल्यूमिनियम स्लाइडिंग Window लगवाते हैं तो इस ग्रिल को हमें बाहर की तरफ लगवाना चाहिए या फिर अंदर की तरफ लगवाना चाहिए। तो इसका जवाब है, जब भी आप एल्यूमिनियम स्लाइडिंग Window लगवाते हैं तो जैसा कि आप अगले वीडियो में देख रहे हो, इस तरह से आपको window grill को बाहर की तरफ लगवाना चाहिए। इसके पीछे सिंपल कारण यह होता है कि पहली चीज, ये दिखने में अच्छा दिखाई देता है, और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज ये आ जाती है कि जब भी आप एल्यूमिनियम स्लाइडिंग Window लगवाते हैं तो अंदर की तरफ आपका ग्रेनाइट का फ्रेम आता है और उस ग्रेनाइट फ्रेम के ऊपर आपकी एल्यूमिनियम स्लाइडिंग Window फिट होती है, और इस ग्रेनाइट फ्रेम के चलते आप अंदर के तरफ window grill को नहीं लगवा सकते हो। तो इसलिए जब भी आप एल्यूमिनियम स्लाइडिंग Window लगवाते हैं तो ग्रिल को आपको बाहर की तरफ लगवाना चाहिए। और जब भी आप बाहर की तरफ से window grill को लगवाते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आप डायरेक्टली आउटर फेस में window grill को फिट कर दे, आपको बाहर के तरफ से भी एक इंच का जो है वो क्लियरेंस छोड़ना चाहिए और उसके बाद आपकी ग्रिल जो है उसे लगवाना चाहिए। और इस window grill को लगवाने का टाइमिंग होता है जब आपका ब्रिक वर्क कंप्लीट हो जाता है और आप प्लास्टरिंग वर्क शुरू करने वाले हो तो उससे पहले आपको window grill को फिट करना चाहिए। और जब भी आप इस लोहे की जाली को बनवाते हैं तो इसके लिए आपको कम से कम चार होल पास का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपकी खिड़की बड़ी है तो वहां पर आप छह होल पास का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और जैसा कि आप जानते हो, window grill बनाने के लिए अलग-अलग डिजाइन का इस्तेमाल किया जाता है, साथ में अलग-अलग शेप के बार जो है वो ग्रिल बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि राउंड बार या फिर स्क्वायर बार, इनका इस्तेमाल किया जाता है। साथ में ये जो बार होते हैं इनका साइज 10 एम एम से लेकर 12 एम एम तक हो सकता है। तो यहाँ पर आपको ये चीज जरूर ध्यान में रखनी चाहिए कि जब भी आप window grill बनवाते हैं तो 10 एम एम से छोटा बार आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। उसके बाद अगर आपको ज्यादा सेफ्टी चाहिए तो आप 12 एम एम की तरफ जा सकते हो, और उससे भी ज्यादा सेफ्टी चाहिए ऐसे समय में थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा खर्च करने के बाद आप जो है ब्राइट बार का इस्तेमाल कर सकते हो, पर इनका जो कॉस्ट होता है वो 10 से लेकर 12 रुपए ज्यादा होता है प्रति किलो के हिसाब से। और जब भी आपका window grill कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आपको उसे अच्छे और ब्रांडेड कंपनी का प्राइमर जरूर देना चाहिए, क्योंकि होता यही कि जब हम Window को फिक्स करते हैं तो वहां पर हम पानी मारते हैं या फिर प्लास्टर के कुछ दाग छूट जाते हैं, ऐसे समय में आपकी ग्रिल जो है उसमें जल्दी करोजन लग सकता है। तो इससे बचने के लिए आपको प्राइमर जरूर देना चाहिए। तो इन चीजों को जानने के बाद अब बारी आती है window grill के कॉस्ट की। तो ये जो window grill है इसे बनाने का जो कॉस्ट है वो मेनली दो से तीन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। सबसे पहली चीज, वहां पर मटेरियल के कॉस्ट क्या चल रहे हैं, आपने डिजाइन कौन सी सिलेक्ट की है, और आपकी खिड़की कितनी बड़ी है, इन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके ग्रिल का कॉस्ट कितना होगा। तो यहाँ पर जनरली जो ग्रिल बनाई जाती है तो उसके लिए वेल्डर को दो तरीके से काम दिया जाता है। पहला तरीका होता है जिसमें कि आप वेल्डर को होलसेल काम देते हो, यानी कि मटेरियल और लेबर कॉस्ट दोनों ही चीजें उसमें ऐड की जाती है। और दूसरा टाइप होता है जहां पर आप लेबर रेट पे काम देते हो, यानी कि वेल्डर को आप मटेरियल ला के देते हो और वेल्डर आपको ग्रिल बना के देता है, तो वहां पर वेल्डर सिर्फ आपसे लेबर चार्ज लेता है। तो ग्रिल का कॉस्ट निकालने के लिए सबसे पहली चीज आ जाती है जो कि है मटेरियल कॉस्ट। तो यहाँ पर मटेरियल के रेट चल रहे हैं पैंसठ रुपए से लेके सत्तर रुपए किलो के हिसाब से, और वहीं पर ग्रिल बनाने का जो लेबर रेट होता है वो होता है पंद्रह रुपए से लेके बीस रुपए पर केजी के हिसाब से। और अगर आप वेल्डर को डायरेक्टली विद मटेरियल काम देते हो तो वेल्डर आपसे मटेरियल चार्ज और लेबर चार्ज ये दोनों को ऐड करके लगभग आपको अस्सी से लेके पचासी रुपए प्रति किलो के हिसाब से कॉस्ट आपको देता है। तो यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। तो हमारी जो window grill है उसका साइज हम मान के चलेंगे चार बाय चार है और उसका वजन जो है वो तीस किलो तक है। तो यहाँ पर हमें सिर्फ उसके वजन को रेट से मल्टीप्लाई करना है। तो हमारे ग्रिल का वजन है तीस किलो और हमने रेट अज्यूम किया है जो कि है पचासी रुपए। तो तीस मल्टीप्लाई पचासी इज इक्वल टू आ जाता है दो हजार पांच सौ पचास रुपए। यानी कि अगर हम चार बाय चार की ग्रिल बनाने के लिए जाते हैं तो हमें यहाँ पर दो हजार पांच सौ पचास रुपए तक खर्च आ सकता है। अब ये जो कॉस्ट हमने निकाला है ये मेनली डिपेंड करेगा कि आपके यहाँ पर मटेरियल के क्या रेट चल रहे हैं या, या फिर वेल्डर आपसे कितना रुपए चार्ज लेते हैं। तो यहाँ पर वेल्डर जो चार्ज आपसे लेते हैं उसमें भी बहुत सारी चीजें एडेड होती है, जैसे कि प्राइमर देना और वेल्डिंग के रॉड जो है वो आपके वेल्डर के तरफ ही होते हैं। तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। अब यहाँ पर हमने ये जो कॉस्ट निकाला है ये सिर्फ एक window का है, आपको आपके घर के अंदर बाकी window का भी कॉस्ट इसमें जोड़ना पड़ेगा, तब जाकर आपको ये पता चलेगा कि आपको पूरे घर के लिए ग्रिल बनवाने के लिए कितना खर्च आ सकता है। तो दोस्तों आपके एरिया में window grill बनवाने के लिए कितना चार्ज लिया जाता है इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और इन तीनों वीडियो में से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकती है।